नमस्कार दोस्तों, मैं आप सभी का चिर परिचित दोस्त उपस्थित हूँ आप सभी की सेवा में एक बेहद ही महत्वपूर्ण जानकारी को लेकर के। जी हाँ, रात को सोते वक्त गुलाब जल और ग्लिसरीन के मिश्रण का ये उपाय 80 साल के बुढ़ापे में भी 20 साल की जवां त्वचा बना देगा। सभी जानते हैं गुलाब जल एवं ग्लिसरीन चेहरे की त्वचा के लिए कितनी फ़ायदेमंद है, फिर भी बहुत कम लोग दोनों के मिश्रण का फ़ायदा अच्छी तरह से उठा पाते हैं या उसके बारे में जानते भी हैं। मिश्रण का असर चेहरे की त्वचा पर सर्दी में एवं गर्मी में ज़्यादा होता है, क्योंकि दोनों समय त्वचा या तो तैली हो जाती है या फिर रूखापन आ जाता है। आइए हम आपको दोनों के मिश्रण के इस्तेमाल के फ़ायदे बताते हैं। गुलाब जल एवं ग्लिसरीन को मिलाकर चेहरे पर हल्के हल्के रगड़ने से त्वचा का रूखापन खत्म हो जाता है और त्वचा निखरने लगती है। यह प्रक्रिया सोने से पहले करनी चाहिए पाँच मिनट के लिए। गुलाब जल एवं ग्लिसरीन को सप्ताह में दो दिन लगाने से त्वचा की कोशिकाओं में नई जान आ जाती है और त्वचा के छिद्रों में अंदर जमने वाला मैल आसानी से मलने पर बाहर आ जाता है। गुलाब जल एवं ग्लिसरीन त्वचा पर हल्का रगड़ने से चेहरे पर खून संचार में सहायक है और क्योंकि इसमें एंटी एजिंग रोधक गुण होते हैं, इसलिए ऐसा करने में ये सक्षम है, जो कि चेहरे पर झुर्रियाँ पड़ने से आपके रोक देती है। चेहरा उम्र के हिसाब से काफ़ी यंग एवं सुंदर लगता है। त्वचा का ढीलापन एवं रूखेपन को दूर करने का गुलाब जल एवं ग्लिसरीन एक खास समांतर बनाने में दवा का कार्य करता है। इससे चेहरे में निखार एवं दाग धब्बे दूर हो जाते हैं। चेहरे पर बने मुहासे के रोम छिद्र को ब्लैक स्पॉट होने से बचाता है। त्वचा में चिकनाईपन एवं खिली खिली हुई दिखती है त्वचा। इस तरह सप्ताह में दो बार चेहरे पर गुलाब जल एवं ग्लिसरीन के मिश्रण से अवश्य हल्की हल्की मालिश पाँच मिनट तक करें। ज़्यादातर यह प्रक्रिया रात को सोने से पहले करें, क्योंकि गुलाब जल एवं ग्लिसरीन में पाए जाने वाले एंटी एजिंग रोधक गुण दिन की जगह रात को ज़्यादा असर करते हैं। तो दोस्तों, ये थी आज की जानकारी आप सभी के लिए लिप्स को पिंक बनाने के लिए। अगले एपिसोड में आप सभी के साथ जुड़ेंगे एक और बेहद ही महत्वपूर्ण जानकारी को लेकर के। तब तक के लिए धन्यवाद। नमस्कार दोस्तों।